देखिए, जो एस्ट्रोलॉजिकल कॉम्बिनेशंस बन रहे हैं, लास्ट दो साल की अगर हिस्ट्री देखेंगे तो जो भी टीम चेस कर रही है वो जीत रही है 90 परसेंट ऑफ द टाइम. और यहाँ पे मैंने वर्ल्ड कप के पहले ही बोला था कि इंडिया सेमीफाइनल मुंबई में खेलेगी और वो जीत के फाइनल भी अहमदाबाद में खेलने जाएगी। सो दैट वो prediction मैं चेंज नहीं करूँगा और इंडिया यहाँ जीतने वाली है और जो भी ज्योतिषीय गणना मैंने की है उस हिसाब से भारत का ही पलड़ा भारी लग रहा है। और मेरे एडवाइस के हिसाब से अगर मौका मिले टॉस जीतने का तो भारत को चेस करना चाहिए मुंबई में। जो मैच का टाइम है दो बजे के बाद जो स्टार्ट हो रहा है, अराउंड अबाउट दो से लेके दो अड़तीस तक जो समय है वो बहुत वल्नरेबल है। वहाँ क्विक विकेट्स गिरने की बहुत संभावना है। तो अगर भारत पहले गेंदबाजी करता है और विकेट न्यूज़ीलैंड के दो तीन इंपॉर्टेंट बल्लेबाज आउट हो जाते हैं तो काफ़ी प्रेशर आ जाएगा न्यूज़ीलैंड के ऊपर और वो हो सकता है टर्निंग पॉइंट। वो एक important phase of the match है। मिडल ऑफ द मैच में फिर न्यूज़ीलैंड वापस वापसी आएगी न्यूज़ीलैंड की और इन द इवनिंग आफ्टर जब भी इंडिया बैटिंग स्टार्ट करेगा या जो भी टीम सेकंड बैटिंग करेगी उसके इनिशियली एक डेढ़ घंटे, एक घंटा इंडिया के फेवर में रहेगा और पौने नौ बजे तक मिक्स चलेगा, दोनों टीमें हावी रहेगी एक दूसरे के आगे। बट पौने नौ बजे के बाद में रात को पूरा फेवरल जो है इंडिया भारत की तरफ आ जा रहा है। तो मुझे लगता है ये बहुत क्लोज मैच तो नहीं होना चाहिए और इस एस्ट्रोलॉजिकल कॉम्बिनेशन में जनरली मैचेस जो होते हैं ईजिली, नॉट ईजिली बट हाँ कुछ पॉइंट ऑफ टाइम के बाद जीत जाते हैं चेस करने वाली टीम बिना कोई बहुत बड़े रुकावट के। देखिए, अगर भारत पहले गेंदबाजी करती है तो न्यूज़ीलैंड अगर ढाई सौ, दो सौ पचहत्तर का स्कोर भी बना ले तो बहुत बड़ा स्कोर नहीं होगा और इंडिया बहुत इजीली चेज कर लेनी चाहिए। भारत की तरफ से rohit शर्मा, गिल और virat kohli कुछ हद तक for the semi-final, but Rohit Sharma और गिल बहुत इंपॉर्टेंट बल्लेबाज है। मुझे लगता है कि वो दोनों काफ़ी अच्छे परफॉर्म करने चाहिए। और एक चीज़ मैंने बोली थी, सूर्य कुमार यादव जो है वो एक बहुत इंपॉर्टेंट पारी खेलेंगे नॉकआउट्स मैचेस में, तो वो हो सकता है सेमीफाइनल में हो, हो सकता है फाइनल में हो, बट सूर्य कुमार यादव के ऊपर भी वॉच करना चाहिए। अपने ये नहीं बोल सकते कि वो बहुत कुछ एक्सेप्शनल इनिंग खेलेंगे, इट इज़ जस्ट कि जैसे भारत एक तरफ सपोज कुछ स्कोर की तरफ दिख रहा होगा, वो सूर्य कुमार की यादव की इनिंग्स की वजह से 25-50 रन एक्स्ट्रा बन जाएंगे, तो वो एक बहुत बड़ा एज मिल जाएगा। सो वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। हालांकि इनिंग्स हो सकती है सूर्य कुमार की 40-45 भी हो, 50 हो, लेकिन वो जो इम्पोर्टेंस हो, होगा उस समय खेलने के हिसाब से मेरे ख्याल से वो बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा।
देखिए, मैंने काफ़ी सारा विकेट को लेकर एनालिसिस किया है और पास्ट में मैंने 10-15 मैचों में काफ़ी ये अपना ज्योतिषीय की से कैलकुलेशन जो लगाया है उस हिसाब से मैंने ये पाया कि सत्तर अस्सी से नब्बे परसेंट जो विकेट होती है उस टाइम पे ही गिरती है और अगर वो मैच करती है तो वो लूजिंग टीम की तरफ से होती है। तो मैं आपको वो समय आपको दे दूंगा, आप देख करके उसमें अपने देख सकते हैं, वॉच कर सकते हैं हाउ द विकेट फॉल्स. और अपने को उस समय ये भी देखना चाहिए कि वो फेज ऑफ द टाइम किसके पक्ष में है, वेदर भारत के पक्ष में है या न्यूज़ीलैंड के पक्ष में है, तो अकॉर्डिंगली वो और ज़्यादा प्ले करेगा। देखिए, इसमें कैप्टन का हॉरोस्कोप बहुत इंपॉर्टेंट प्ले करता है। rohit शर्मा का जो एज थर्टी सेवन जो चल रहा है और ख़ासकर थर्टी सिक्स पॉइंट फाइव उसका अक्टूबर थर्टी को ही ख़त्म हुआ है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट फेज़ में है rohit शर्मा। और इस पड़ाव में अपने कैरियर में एक बहुत बड़ा अचीवमेंट हो जाए ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं होगी। So I am expecting India to go to the finals and possibly also lift the cup as well. और virat kohli का भी टाइम बहुत अच्छा चल रहा है। लास्ट डेढ़ साल पहले जब उन्होंने कैप्टनसी छोड़ी, मैंने लिख ही दिया था ट्विटर पे कि अब उनका टाइम चेंज हो रहा है और ये जो समय है इस एक बहुत बड़ा एक पीक पीरियड है उनका, तो इससे बढ़िया समय हो नहीं सकता जब rohit और विराट दोनों मिलकर के इंडिया के लिए एक कप लिफ्ट करें। देखिए, इसमें शुभमन गिल है और श्रेयस अय्यर दोनों ही बहुत अच्छे बल्लेबाज है। हालांकि न्यूज़ीलैंड के अगेंस्ट में जो सेमीफाइनल है उस दिन मुझे rohit शर्मा, शुभमन गिल ज़्यादा अच्छे दिख रहे हैं। हालांकि उस समय पहले अड़तीस मिनट जो गेम के है उसको बहुत कॉशियसली भारत को देखना पड़ेगा अगर पहले बल्लेबाजी करे तो। हालांकि मैं एडवाइस नहीं करूंगा पहले बल्लेबाजी करने के लिए। और उसके बाद बॉलर में देखें तो बुमराह और जडेजा दोनों ही बहुत अच्छे खेल परफॉर्मेंस देना चाहिए। न्यूज़ीलैंड की तरफ से डेरिल मिचेल, कॉनवे और टॉम लेथम और टीम साउदी, ये चार प्लेयर है मैंने निकाले हैं जो परफॉर्म कर सकते हैं सेमीफाइनल में, जिनको भारत को थोड़ा सा सावधानी से देखना चाहिए। मैं उस हिसाब से बोल रहा हूँ कि जो एस्ट्रोलॉजिकल कॉम्बिनेशन है उस दिन में, तो वो और इंडिया को मैच जीतना भी है, और ये मैच जो इस समय में होते हैं इस एस्ट्रोलॉजिकल कॉम्बिनेशन में जनरली कोई बहुत क्लोज नहीं होते, लास्ट दो ओवर तीन ओवर में चले गए ऐसा हो, बहुत कम पाया गया है। तो मुझे लगता है भारत अगर चेस करता है तो 45 टू 47 ओवर में हो सकता है, maybe 48 over max to max उसमें चेस कर ले, और उसके अंदर में 275 score is reasonable to chase. उसमें दो सौ पचहत्तर, दो सौ अस्सी भी होता है, 250 होता है, जो भी होता है। अब कितने कैपिटलाइज करते हैं भारत के बल्लेबाज गेंदबाज उस समय स्टार्टिंग ऑफ द मैच, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। ये देखिए, कोई भी मैच, वो भी वर्ल्ड कप का सेमीफाइनल, कहीं पे भी एफर्टलेस तो हो ही नहीं सकता। और हालांकि इन द एंड जीत हो सकते लगे कि हाँ इजी थी, लेकिन ड्यूरिंग द मैच काफ़ी ऊपर नीचे होगा। न्यूज़ीलैंड भी भारी पड़ेगा कुछ समय के लिए जब अच्छा बल्लेबाजी कर रहा होगा after one hour of the play, तो उस समय देखना पड़ेगा। मतलब इतना इजी मैच तो नहीं हो सकता है कि वन साइडेड जैसे श्रीलंका 50 पे ऑल आउट हो गया, साउथ अफ्रीका 70-80 में ऑल आउट हो गया, ऐसा तो नहीं होगा। चैलेंजेस हो सकते हैं कुछ समय के लिए, हो सकता है भारत थोड़ा सा प्रेशर में भी रहे, बट लेकिन मुझे लगता है वो आसानी से आगे निकाल लेगा। सो, बुमराह और रविंद्र जडेजा जो है, मैंने वो दो बॉलर देखे हैं भारत के, जो उनके लिए वो दिन काफ़ी अच्छा रहना चाहिए। मेरे ख्याल से रविंद्र जडेजा जडेजा बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, नॉट ओनली बल्लेबाजी में बट ऑल्सो जो मिडल ओवर में जो गेंदबाजी करनी होती है, तो उस समय अगर 10 ओवर वो पैंतीस चालीस रन देकर के भी निकाल ले और विकेट भी एक या दो भी ले, तो ये बहुत अच्छा परफॉर्मेंस रहेगा प्रेशर में डालने के लिए न्यूज़ीलैंड के ऊपर। तो अपने को ऐसा नहीं एक्सपेक्ट करना चाहिए कि फाइव विकेट सेवन विकेट ऐसा कुछ ले लेंगे, बट हाँ गेंदबाजी उनकी अच्छी होनी चाहिए, ये मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। न्यूज़ीलैंड का परफॉर्मेंस आफ्टर एक घंटा जो प्ले का हो जाता है उसके ऊपर डिपेंड करता है। अगर भारत दो तीन विकेट इमीडिएटली स्टार्टिंग में ही ले ले तो वो बहुत इम्पोर्टेंट रहता है। और डेरिल मिचेल जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है न्यूज़ीलैंड के लिए उस दिन। कॉनवे जो ओपनर है वो भी एक अच्छी पारी दे सकते हैं और टॉम लेथन एंड में उनका भी परफॉर्मेंस एक अच्छा रहेगा। रचिन हालांकि अभी तक बहुत अच्छा परफॉर्म किए हैं, लेकिन मुझे लगता नहीं है कि वो बहुत बड़ी कोई पारी खेल सकेंगे। भारत मेरे ख्याल से रचिन को पहले ही आउट करने में कामयाब हो सकता है उस दिन। और बॉलर में न्यूज़ीलैंड के टीम सऊदी जो है उनका परफॉर्मेंस अच्छा रहना चाहिए, वो बहुत एक्सपीरियंस बॉलर है, तो देखना चाहिए हमारे हम लोग को कि कैसा रहता है उनका। देखिए साउथ अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया के बीच में, हालांकि मैंने एक चीज़ बताना भूल गया, इस वर्ल्ड कप में मैंने पहले लिखा था कि रिवेंज थ्योरी काम आएगी, और रिवेंज थ्योरी के मेरा मतलब ये था कि जो भी सेमीफाइनल में टीमें जाएगी वो प्रीवियस वर्ल्ड कप्स में उन उनको रिवेंज लेने का मौका मिलेगा। फॉर एग्जांपल इंडिया न्यूज़ीलैंड से 2019 में हारी थी सेमीफाइनल में, तो ये मौका उनको अभी मिलेगा और वो हालांकि वो वैसे ही समीकरण बैठ रहा है। अब ऑस्ट्रेलिया और साउथ अफ्रीका का भी जो है 1999 में साउथ अफ्रीका हार गई थी, लेकिन अभी जो समय जो चल रहा है एस्ट्रोलॉजिकली ये बहुत ही क्लोज मैच होना चाहिए। मुझे दोनों टीम बराबर दिख रही है, हालांकि अटच मैं साउथ अफ्रीका का फेवर में रहूँगा फॉर वन परसेंट, जस्ट बिकॉज कि उनका 30 साल का जो साइकिल है 1992 से वो अभी एंड हो रहा है। 1992 में उन्होंने पहला वर्ल्ड कप खेला था क्रिकेट में, वो आए थे वापस, और अभी 2022 में जाके उनका 30 साल एंड हो गया है। और लेट्स सी, मतलब अगर साउथ अफ्रीका चेज करे तो हालांकि बहुत डिफिकल्ट हो जाएगा उनके लिए, वो अगर सेमीफाइनल में पहले बल्लेबाजी करे तो वो बहुत रोमांचक मैच हो सकता है।
Zee News.